Best two Apple watch series eight clones. जी हाँ गाइज, आज के वीडियो में हमारे पास ये दो Smartwatches है और ये दोनों ही आपको सीरीज़ एट के काफ़ी अच्छे क्लोन्स देखने के लिए मिल जाते हैं। बात करते हैं पहले नंबर की smart watch के बारे में, तो ये है ब्लैक जोन की तरफ से ब्लैक जोन जंबो। और हम आपको इसके कुछ की फीचर्स बता देता हूँ। तो आपको इसमें Metal Body देखने के लिए मिल जाती है, उसके साथ साथ आपको इसमें टू पॉइंट जीरो इंच की एक इन्फिनाइट डिस्प्ले प्रोवाइड करवाई गई है। दूसरे नंबर पर हमारे पास smart watch है हाई वॉच प्रो की तरफ से smart watch T five hundred plus pro, और इस वाली smart watch में आपको वन पॉइंट नाइन टू इंच की एक इन्फिनाइट डिस्प्ले प्रोवाइड करवाई गई है। ये दोनों Smartwatches आपको काफ़ी कम प्राइसिंग पर देखने के लिए मिल जाती है। इनकी प्राइसिंग क्या होने जा रही है मैं आपको वीडियो के बीच में बता दूंगा। उसके साथ साथ ही अपनी प्राइसिंग के हिसाब से अपने साथ कुछ ज़्यादा ही फीचर्स लेकर आती है। सब आज की वीडियो में हम डिटेल करने जा रहे हैं, क्या क्या इनके फीचर्स होने जा रही है, कैसे इनकी लुक्स होने जा रही है, कैसे इनकी बिल्ड क्वालिटी आपको प्रोवाइड करवाने जा रही है। तो बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो में एंड तक बने रहना और फटाफट से करते हैं जरा इनके बॉक्स को ओपन एंड बात करते हैं बॉक्स कंटेंट के बारे में, यानी कि इनके बॉक्स में आपको क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिल जाती है। और सबसे पहले हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं इस हाई वॉच प्रो की T five hundred plus pro को।
तो भाई पैकेजिंग आपको कुछ ऐसी देखने के लिए मिल जाती है। सिंपली आपको इसे ऊपर करना है एंड आपका जो बॉक्स कंटेंट है वो आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले हमें देखने के लिए मिल जाती है क्विक स्टार्ट गाइड, जिसपे कि आपको बस एक क्यूआर कोड देखने के लिए मिलेगा, जिसका आप स्कैन कर कर इसकी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर पाओगे। फिलहाल हम इसे साइड में रख देते हैं एंड बात करते हैं जरा स्ट्रैप्स के बारे में। सेकंड थिंग जो आपको देखने के लिए मिलती है वो है स्ट्रैप्स। स्ट्रैप्स की क्वालिटी आपको डिसेंट देखने के लिए मिल जाती है। इसे भी फिलहाल हम साइड में रखते हैं एंड बात करते हैं चार्जिंग के बारे में। तो आपको एक वायरलेस चार्जर देखने के लिए मिल जाता है जो कि ठीक ठाक क्वालिटी का मैं कहूँगा आपको प्रोवाइड करवाया गया है। अगर इसकी वायरिंग थोड़ी और लंबी होती तो शायद ये काफ़ी अच्छा हो सकता था। इसके ठीक नीचे आपको देखने के लिए मिल जाती है मेन smart watch, जो कि एक क्लॉथ के साथ में यहाँ पर रैप्ड देखने के लिए मिलती है आपको। इसकी पैकेजिंग की बात करूँ तो काफ़ी अच्छे से इन्होंने पैक कर कर प्रोवाइड करवाई गई है। तो फटाफट से हम जरा रिमूव करते हैं इस वाले सेक्शन को। इसके नीचे आपको देखने के लिए मिल जाता है एक प्रोटेक्शन जो कि डिस्प्ले पर लगाया गया है एंड यहाँ पर आपको कुछ थीम देखने के लिए मिल जाती है वॉच की। फटाफट से हम जरा रिमूव करते हैं इसकी प्रोटेक्शन को, देन बात करते हैं इसके मेन डायलर के बारे में। तो यहाँ पर प्रोडक्शन को रिमूव कर चुके हैं। अगर हम बात करते हैं डिस्प्ले साइज के बारे में तो मैं आपको बता चुका हूँ कि 1.92 इंच की आपको देखने के लिए मिल जाती है। एंड अगर हम बात करते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू के बारे में तो इधर की साइड आपको देखने के लिए मिल जाते हैं स्पीकर्स। एंड अगर हम बात करते हैं राइट साइड के बारे में तो आपको इधर की साइड एक क्राउन देखने के लिए मिल जाता है जो कि काफी अच्छे से वर्क करता है। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है एक माइक्रोफोन जो कि कॉल के दौरान आपकी काफी ज्यादा हेल्प करने जा रहा है। इसके ठीक नीचे आपको मिल जाता है एक पावर ऑन ऑफ बटन। बात करते हैं नीचे और ऊपर की साइड की तो आपको ऑप्शन मिल जाते हैं जहां पर आपको अपनी स्ट्रैप्स को अटैच करना है। पीछे की साइड में आपको यहाँ पर सेंसर्स प्रोवाइड करवाए गए हैं जो कि आपकी हार्ट रेट वगैरह को मेजर करेंगे। एंड इनके ठीक ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं चार्जिंग पॉइंट, जहां पर आपको सिंपली smart watch को बस ऐसे फिट करना है एंड ये वायरलेसली चार्ज हो जाएगी। अगर हम बात करते हैं इसकी स्टेबिलिटी के बारे में तो काफी लूज है, आप देख सकते हो। ऐसे आप लटका कर नहीं छोड़ सकते हो, गिर कर ये टूट भी सकती है।
तो भाई अब जरा कर लेते हैं फटाफट से अनबॉक्स इस ब्लैक जोन जंबो को, जो कि आपको काफ़ी फ्री में smart watch देखने के लिए मिल जाती है ब्लैक जोन की तरफ से। बात करते हैं इसके बॉक्स कंटेंट के बारे में, इसके बॉक्स में आपको क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिल जाती है। करते हैं फटाफट से जरा इसे ओपन एंड देखते कि बॉक्स में हमें क्या कुछ देखने के लिए मिल जाता है। तो जैसे हमने ऊपर वाले सेक्शन को रिमूव किया है तो सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाती है क्विक स्टार्ट गाइड या फिर डॉक्यूमेंटेशंस, जिस पर काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं ना, कोई पढ़ता तो है नहीं। इसके ठीक नीचे आपको मिल जाता है एक मैग्नेटिक चार्जर जो कि काफ़ी अच्छे से इस वाली smart watch को चार्ज कर देता है। देन इसके नीचे ठीक है आपको प्रोवाइड करवाए गए हैं यहाँ पर दो स्ट्रैप्स, जिनकी क्वालिटी के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे बाद में। इन्हें फिलहाल हम साइड में रखते हैं। आपको प्रोवाइड करवाई गई है यहाँ पर एक सिलिका जेल। तो ये सब बाहर निकालने के बाद अब यहाँ पर आपको मेन डायलर दिख जाता है, जिसके ऊपर एक रैपर लगा है बिग इन्फिनाइट डिस्प्ले। तो फटाफट से करते हैं इसकी प्रोडक्शन को रिमूव एंड मैं आपको दिखाता हूँ कि डायलर की पहली लुक आपको कैसी देखने के लिए मिल जाती है। तो बॉक्स के अंदर तो काफ़ी प्रीमियम भी आपको प्रोवाइड करवाने जा रहा है एंड भाई इन एंड फील काफ़ी ही प्रीमियम इसकी होने जा रही है। अब जरा बात कर लेते हैं मेन डायलर के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। तो लेफ्ट साइड में आपको प्रोवाइड करवाया गया है यहाँ पर स्पीकर, नीचे की साइड आपको एक सेक्शन मिल जाता है जहाँ पर आपको स्टेप्स वगैरह को अटैच करना है। एंड अगर हम बात करते हैं राइट साइड की तो यहाँ पर आपको एक वर्किंग क्राउन देखने के लिए मिल जाता है भाई, जो कि काफ़ी स्मूथली वर्क करता है। इसके ठीक नीचे आपको मिल जाता है एक माइक्रोफोन एंड उसके नीचे आपको प्रोवाइड करवाया गया है पावर ऑन बटन। बात करते हैं अगर पीछे की साइड की तो काफ़ी ग्लोसी फिनिश आपको मिल जाती है। ऊपर की साइड आपको चार्जिंग पॉइंट देखने के लिए मिल जाती है एंड यहाँ पर आपको सेंसर्स प्रोवाइड करवाए गए हैं जो कि आपकी हार्ट रेट वगैरह को मेजर करेंगे। एंड अगर अब हम बात कर लेते हैं इसके स्टेप्स की क्वालिटी के बारे में तो भाई स्टेप्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी इन्होंने प्रोवाइड करवा रखी है। उसके साथ साथ आपको यहाँ पर ब्लैक जोन की ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाती है। स्ट्रैप्स अगर आप हाथ में पहनते हो तो आपको काफ़ी कंफर्टेबल ये smart watch फील करवाने जा रही है। उसके साथ साथ काफ़ी प्रीमियम लुक्स भी आपको ये प्रोवाइड करवा देगी।
तो बॉक्स कंटेंट के बाद अब जरा बात कर लेते हैं दोनों Smartwatches के फीचर्स के बारे में कि फीचर्स आपको क्या क्या देखने के लिए मिल जाते हैं एंड कौन सी वाली smart watch के अंदर आपको फीचर्स ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं।
अब बात कर लेते हैं कुछ और फीचर्स की, यानी एप्लीकेशंस आपको क्या क्या देखने के लिए मिल जाती है इसमें। तो सबसे पहले एप्लीकेशन अगर हम बात करते हैं तो वो है डायलर। आपको डायलर देखने के लिए मिल जाता है, यानी आप इस वाली smart watch के थ्रू ही नंबर वगैरह को डायल कर कर आराम से कॉल वगैरह को लगा पाओगे। देन उसके बाद आपको मिल जाता है फोन बुक का ऑप्शन, यानी आप इसमें नंबर्स वगैरह को भी सेव कर सकते हो अपने डिवाइस के साथ सिंक करने के बाद। अगर हम बात करते हैं हेल्थ से रिलेटेड तो आपको उसमें heart rate, blood oxygen and health tricycle जैसे ऑप्शंस मिल जाती है। उसके साथ साथ हम बात करते हैं स्पोर्ट्स मोड के बारे में तो भाई काफ़ी सारी स्पोर्ट्स मोड आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई है, जिन्हें कि आप डेली यूजेज में अगर यूज़ करते हो तो आप काफ़ी हेल्दी एंड फिट यहाँ पर रह सकते हो। उसके बाद आपको मिल जाता है कैमरे का ऑप्शन, जिससे कि आप इसे एज अ शटर यूज कर सकते हो अपने डिवाइस का। उसके साथ आपको मिल जाता है ब्लड प्रेशर का ऑप्शन, आप ब्लड प्रेशर वगैरह भी मेजर कर सकते हो इस वाली smart watch के थ्रू। आपको मिल जाता है म्यूजिक का ऑप्शन, यानी आप अपने डिवाइस का म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो इसी smart watch के थ्रू। आपको मिल जाता है रीसेट का ऑप्शन। वेदर अपडेट्स आपको जब भी देखने के लिए मिलेंगे जब आप इसे अपने डिवाइस से कनेक्ट करोगे, आप अपने डिवाइस को फाइंड कर सकते हो। स्लीप का आपको इसमें ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। मेनू स्टाइल्स के बारे में आपको बता चुका हूँ कि आपको इसमें पांच यूनिक स्टाइल देखने के लिए मिल जाती है, जो कि वैसे ओवरऑल एक अलग smart watch बनाती है औरों से कंपेरिजन में।
तो वही अब एट द एंड हम जरा बात कर लेते हैं इस वाली smart watch के फीचर्स के बारे में। तो इधर की साइड आपको मिल जाता है पावर ऑन ऑफ बटन, उसके साथ साथ काफ़ी स्मूथ से एक वर्किंग क्राउन। हाँ मैं जानता हूँ कि मैंने क्राउन की कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर दी है, पर भाई रियली ये काफ़ी स्मूथली वर्क करता है। जैसे आप इसे ऊपर से स्लाइड करते हो तो यहाँ पर आपको मिल जाता है कंट्रोल पैनल, जिसमें कि Bluetooth, flash light, brightness, sports mode, BT music and भाई आपको इस वाली smart watch में लिटरली पाँच मेन्यू स्टाइल मिलती है। आप रेगुलरली एक अलग मेन्यू स्टाइल के साथ अपनी smart watch को लेकर जा सकते हो, जो कि आपको रोज़ एक अलग smart watch वाली फील देगा, जिन्हें कि आप अपने ड्रेसिंग सेंस के हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको एक एक कर कर दिखाता हूँ कि आपको मेन्यू स्टाइल कैसे कैसे देखने के लिए मिल जाता। तो अब जरा बात कर लेते हैं इसके कुछ और फीचर्स के बारे में। तो भाई जैसे ही आप इसे नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करते हो तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी एप्लीकेशंस देखने के लिए मिल जाती है, जिन्हें कि आप डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हो। अगर हम बात करते हैं लेफ्ट साइड से स्लाइड करने पर आपको शॉर्टकट मेनू का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसके ठीक ऊपर आपको देखने के लिए मिलता है weather updates, date and day and काफ़ी सारी एप्लीकेशन है जिन्हें कि आप यूज़ कर सकते हो। जब आप इसे राइट स्लाइड करते हो तो यहाँ पर आपको आ जाते हैं वॉच फेसेस, जो कि काफ़ी प्यारे प्यारे वॉच फेसेस आपको मिल जाती है। एंड लिटरली ये वाला मेरा फेवरेट वॉच फेस है। एंड अब जरा बात कर लेते हैं इसके एप्लीकेशन के बारे में। तो एप्लीकेशन के लिए आपको इसमें क्यूआर कोड देखने के लिए मिल जाता है। वैसे एप्लीकेशन का नेम आपको हराई फाइन के नाम से देखने के लिए मिलता है, जिसके आप प्ले स्टोर से यूज़ कर पाओगे। ये वाली smart watch Calling feature के साथ आती है, तो आपको उसमें इन बिल्ट डायलर का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, यानी आप कॉल वगैरह को इस वाली smart watch के थ्रू लगा पाओगे।
सो गाइस दोनों स्मार्ट वॉचेज़ को हम अनबॉक्स कर चुके हैं, दोनों के बॉक्स कंटेंट के बारे में आपको दिखा चुका हूं, दोनों के फीचर्स मैं आपको बता चुका हूं। आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको इन दोनों में से कौन सी वाली smart watch ज़्यादा अच्छी लगी। अगर मैं अपने साइड से रिकमेंड करूँ तो जो जंबो smart watch है वो आपको थोड़ी बेटर देखने के लिए मिल जाती है, जैसे कि आपको उसका डिस्प्ले साइज इससे बेटर देखने के लिए मिलता है। एज वेल आपको उसमें Metal Body प्रोवाइड करवाई गई है, जो कि ओवरऑल उसको काफ़ी प्रीमियम smart watch बना देती है। बाकी कोशिश करूँगा दोनों स्मार्ट वॉचेज़ की Buying link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवाने की, आप वहाँ से जाकर इन्हें बाय कर सकते हो अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से। बाकी तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन प्रेस जरूर कर देना, क्योंकि हम टारगेट करते हैं इस साल के एंड तक फोर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का। बाकी तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।